हालो एव्रिवान आज हम पनीर के पराठे बनाएंगे तो यह इंस्टेंट पनीर मैंने बनाया है एक लीटर दूप का उसमें हम डालेंगे प्याज कटी हुई हरी मिर्च थोड़ा सा अध्रब ग्रेट फिर उसमें एड करेंगे कसूरी मेथी नमक लाल मिर्च पाउडर जीरा पाउडर एंड हाफ टीस्पूल अज्वेन अज्वेन मैंने क्रश करके रखी हुए है और सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पराठे तयार करेंगे तक तक गेहु का अर्टा प्योर उसे मैंने कोई भी दूसरा अठा मिक्स नहीं किया है और ऐसे ट्रेडिश्चनली दो चपाते बनाते हैं जितना बड़ा पराठा आपको बनाना है उतने बड़े चपाती दो चपाती आपको बनाने लिए पहले से और फिर ऐसे मिक्स्चर भर लेना है और तवे पर सेख लेना तेसी की लगाकर दोनों तरफ से बहुत ही बढ़िया सा पनीर पराठा रेडी हो गया है सिर्फ केहु के आठे में ही बनाते से इसलिये जब आप एक पेडे में भी बना सकतेओं आप कि को हम एक में जब एक पेड़े में बनाते हैं तो हमको हम नॉर्मल से और इसमें से भार लेंगे मिक्स्चर और सब तरफ से ऐसे दोला बना के रोल कर लेंगे तो देखिए आप देख रहे हो कैसे फट गया है पराथा और पनीर भी थोड़ा थोड़ा पाहर आगे इसे भी ऐसे ही हम देशी गी लगा के रोस्ट कर लेंगे पनीर का पराथा और गोबी का पराथा दो चपाती में ही अच्छा बनता है तो जरूर बनाएए और टेस्टी पनीर का पराथा एंजॉय किजिए थैंक यू